Indian gaming community में इतने गेमर्स एग्जिस्ट करते हैं जिसकी कोई हद नहीं है। लाइक कुछ गेमर्स सिर्फ पबजी खेलते हैं,
क्या हमारे पास यूसी बचत होगी जिससे हम स्कारल खोल पाएंगे? ओहो।
कुछ सिर्फ Minecraft
Hey, how's it going everyone? My name is Smarty और आज करने वाले हैं Smarty Pie and Dream Boy A I lucky block की रेस।
एंड कुछ सिर्फ free fire।
Welcome welcome welcome, एक और बार आप सभी का स्वागत है आज के एक नए सोलो वर्सेस स्क्वाड वीडियो में।
बट इन सब के अलावा कुछ गेमर्स ऐसे भी हैं जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ गेम्स खेलना पसंद करते हैं। And the fact is majority of gamers fake है। हो सकता है कि जो आपका फेवरेट गेमर है वो एक्चुअल में एक Fake Gamer है एंड जो कि आपको पता ही नहीं है। आपने कई सारे पॉपुलर गेमर्स के कमेंट सेक्शन में ये चीज जरूर देखी होगी जिसमें लोग कहते हैं that he is a real gamer and he is fake. अब इनमें से ही दो वर्ड्स निकल कर आते हैं, fake and real gamer. So actually what do you mean by fake and real gamer? आखिर indian gaming community में Fake Gamer कौन है एंड रियल कौन? लिटरली ये जानने में मुझे आठ दिन लग गए। उन आठ दिनों में मैंने मेरे ओपिनियन के साथ मेरे फ्रेंड्स के भी ओपिनियन लिए। इनफैक्ट कई पॉपुलर गेमर्स को भी डी एम किया जानने के लिए कि उनके दिमाग में फेक एंड Real Gamer को लेकर क्या डेफिनेशन। साथ ही साथ मैंने इस चीज को लेकर गूगल, आर्टिकल एंड ए आई से भी रिसर्च किया एंड भाई उसके बाद जो रिजल्ट मिला वो तो बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड था, जिसके बाद आप इजीली डिफरेंशिएट कर पाओगे कि एक्चुअल में कौन Fake Gamer है एंड कौन रियल, और ये fake and real gamer actual में होता क्या है। एंड एट the end में ये भी डिस्कस करने वाला हूँ कि आखिर क्यों इंडिया के अंदर मेजोरिटी ऑफ गेमर्स फेक है। साथ ही साथ मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करने वाला हूँ as a gamer. First of all we will talk about real gamer. So ऐसी क्या चीज है जो कि एक गेमर को डिफरेंशिएट करती है as a real gamer, and वो है honesty about his audience and gaming. अगर तुम YouTube पर जाओ एंड अगर कोई गेमर अपनी ऑडियंस को डिफरेंट टाइप ऑफ गेम्स का एक्सपीरियंस करा रहा है, भले ही उनके ऑडियंस ने वो गेम कभी ट्राई नहीं किया, बट एक Real Gamer अपने साथ एक रेस्पॉन्सिबिलिटी लेकर चलता है कि वो अपनी ऑडियंस को उन गेम्स का भी एक्सपीरियंस करवा सके जो उन्होंने कभी ट्राई नहीं किया या तो फिर वो अफोर्ड नहीं कर सकते, और बताते हैं कि भाई इस टाइप की गेम्स भी होती है। सैडली इंडिया के अंदर इस टाइप के गेमर्स कुछ गिने चुने ही है, like Carries Live, beast boy Shub, live इंसान एंड और भी थोड़े बहुत। ये गेमर्स अपने चैनल पर हर वो टाइप की गेम्स खेलते हैं जो कि एक Real Gamer को अपने चैनल पर खेलनी चाहिए। कुछ गेमर्स ऐसे भी है जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ गेम्स तो ट्राई कर रहे हैं, बट इंडिया के अंदर ऑडियंस का उन गेम्स को लेकर क्रेज नहीं होने की वजह से उनको उतना सपोर्ट नहीं मिलता। बट इसको अगर हम पॉजिटिवली देखें तो अगर ये कोई सा भी गेम खेलते तो ऑडियंस उनके हर एक गेम प्ले से एंटरटेन होगी, because इनका पूरा चैनल इनकी पर्सनैलिटी के ऊपर बेस्ड रहता है। Like Carries Live, beast boy Shub, live इंसान, लोग इनके गेम प्ले से ज्यादा खुद इन गेमर्स को देखने आते हैं। एंड Fake Gamers का कुछ पर्टिकुलर गेम्स के ऊपर अगर बाई चांस वो पर्टिकुलर गेम बैन हो जाए then वो कुछ नहीं कर सकते। अगर हम पबजी एंड फ्री फायर का ही एग्जांपल लें तो जब ये गेम्स बैन हुई थी तब मानो कई सारे गेमिंग चैनल्स तो डेड ही हो चुके थे। एंड पर्सनैलिटी के ऊपर बेस रहने की वजह से ऑडियंस भले ही कम हो बट उनके हर एक गेम प्ले से वो एंटरटेन हो पाती है। इनके पास इतनी कैपेबिलिटी है कि वो उन गेम प्ले को एंजॉयबल बना सके, चाहे वो उनके ह्यूमर से हो गया या फिर उनके अनबीटेबल एंड बेहतरीन गेम प्ले से, because एक सिंगल गेम से तो हर कोई एंटरटेन कर सकता है। बात तो तब है जब कोई डिफरेंट गेम्स ट्राई करके एंटरटेन कर पाए, because कोई इंसान किसी गेम को बहुत टाइम तक खेले तो ऑब्वियस है कि वो उसमें प्रो बन जाएगा, बट हम उसे एक गेमर नहीं बोल सकते, he is just player of that particular. यही चीज अप्लाई होती है यूट्यूबर्स के ऊपर। कोई यूट्यूबर बहुत टाइम तक कुछ पर्टिकुलर गेम्स खेल रहा है एंड उसी के गेम प्लेस अपलोड कर रहा है, then confirm है कि वो उस गेम में काफी हद तक प्रो बन चुका है। इसके चलते हम उसे गेमर तो बोल सकते हैं बट एक Real Gamer नहीं। अगर आप भी किसी गेम को ज्यादा देर तक खेलोगे तो there is a strong possibility कि आप भी उस गेम में प्रो बन जाओगे। अगर कोई गेमर अपने चैनल पर एक महीने में दस वीडियोस अपलोड कर रहा है, दो वीडियो डिफरेंट गेम पर एंड आठ वीडियो कुछ पर्टिकुलर गेम्स के ऊपर, एंड कंपेरेटिवली उन दो वीडियोस के व्यूज उन आठ वीडियोस से कम है, then for sure लोग सिर्फ वो पर्टिकुलर गेम देखने आए ना कि उस बंदे को। अब आप लोग बोलोगे कि भाई ये तो सही है ना, एक गेमिंग चैनल पर लोग गेम प्ले ही तो देखने आते हैं, उस बंदे को क्यों ही देखने आएंगे? तो इसका सिंपल सा आंसर है नो, क्योंकि उसे अगर गेम प्ले ही देखना होता तो लाइक यूट्यूब पर इतने सारे गेम प्लेज अवेलेबल है, वो उस बंदे के पास ही क्यों आता? अदरवाइज वो खुद ही उस गेम को खेलकर एंजॉय कर लेता। एक्चुअल में कोई भी व्यूअर किसी गेमर के पास उस गेम को लेकर उसका रिएक्शन के थ्रू एंजॉय करने आता है एंड वो उस गेम प्ले को तभी देखेगा जब वो गेम प्ले एंटरटेनिंग होगा। बट अगर उन सारे वीडियोस पर सेम व्यूज है, इसका मतलब कोई पर्सन वो पर्टिकुलर गेम देखकर नहीं आया है, उस बंदे का हर एक गेम प्ले एंड उसकी पर्सनैलिटी ऑडियंस को अच्छी लगती है। इस टाइप के गेमर्स गेमिंग कम्युनिटी को डाइवर्स करने में भी हेल्प करते हैं। सिंपल सी बात है कि अगर कोई गेमर हर टाइप की गेम ट्राई करे, चाहे वो मोबाइल गेम से क्यों ना हो, I mean दो चार बैटल रॉयल गेम्स के अलावा और भी कई सारी गेम्स है, अगर वो उन्हें ट्राई कर रहा है या फिर एटलीस्ट एक्सपीरियंस लेने के लिए तो ट्राई कर ही रहा है, एंड इसकी वजह से वो कुछ पर्टिकुलर गेम्स के ऊपर भी स्टक नहीं है, जो कि इंडियन ऑडियंस को पबजी एंड फ्री फायर के अलावा और दूसरी गेम्स की तरफ भी लेकर जाए। एक गेम को कंप्लीट करने के बाद उससे मूव ऑन करके एक न्यू गेम का एक्सपीरियंस ले तो भाई वही एक Real Gamer है। ये तो हुआ कुछ रियल गेमर्स के बारे में। अब बात करते हैं फेक गेमर्स। आपने यूट्यूब पर कुछ ऐसे गेमर्स देखे होंगे जो कुछ पर्टिकुलर गेम्स तो छोड़ो, सिर्फ एक सिंगल गेम के ऊपर अटके हुए। उन्होंने अपना पूरा चैनल एक सिंगल गेम के अराउंड बिल्ड किया है। या तो फिर वो गेम पबजी होगा या तो फिर फ्री फायर, अदरवाइज माइनक्राफ्ट। इस पर हम टोटल गेमिंग का ही एग्जांपल ले सकते हैं। माना कि टोटल गेमिंग थोड़े बहुत डिफरेंट गेम्स भी ट्राई कर रहा है, बट स्टिल उन्होंने अपना पूरा चैनल एक सिंगल गेम के अराउंड ग्रो किया। जैसे जैसे वो गेम पॉपुलर होता गया उनके चैनल को भी बूस्ट मिलता गया एंड आज उनका चैनल सिर्फ एक मोबाइल गेम की वजह से जाना जाता है, जबकि वो इंडिया का second most subscribed gaming channel. In fact total gaming ही नहीं और भी कई सारे गेमर्स है जिन्होंने अपनी लाइफ में इन गिने चुने गेम्स के अलावा और कुछ नहीं खेला। सच बोलूं तो इस टाइप के गेमर्स गेम को एंजॉय करने के बजाय व्यूज मिल करने पर ज्यादा फोकस करते हैं। इनको इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि उनको क्या खेलना पसंद है, सेल्फ एंजॉयमेंट गया भाड़ में, ये वही करेंगे जिससे उन्हें व्यूज मिले। अब मैं यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक यूट्यूबर्स का नाम तो नहीं लूंगा, बट आपने नोटिस किया होगा कि आजकल के कुछ पॉपुलर गेमर्स अपने मेन चैनल पर गेमिंग को छोड़कर रिएक्शन वीडियोस अपलोड कर रहे हैं एंड सैडली तीन चार लाख का पीसी बिल्ड करने के बाद भी उसमें मोबाइल गेम्स ही खेल रहे हैं, because India की ज्यादातर gaming audience mobile gamers. That's why gamers इसी चीज का फायदा उठाकर उन्हीं गेम्स को खेलते हैं जिनसे इन्हें व्यूज मिले, या तो फिर अपना कंटेंट गेमिंग से एंटरटेनमेंट की तरफ शिफ्ट कर लिया और तो और व्यूज के लिए गेमिंग नीश को ही छोड़ दिया। और जो गेमिंग को ही छोड़ रहे हैं उनका आपको तो नहीं पता, बट मैं तो गेमर्स कतई नहीं बोलूंगा। अब बात करते हैं कि आखिर क्यों इंडिया के अंदर मेजोरिटी ऑफ गेमर्स फेक है। सिंपल सा रीजन है कि जब भी कोई गेमर मेहनत करके कोई गेम प्ले अपलोड करता है बट उस पर व्यूज ही ना आए तो उनके गेम प्ले अपलोड करने का क्या फायदा। That's why gamers वही अपलोड करेंगे जो कि ऑडियंस देखना चाहती है। एंड इंडिया के अंदर मेजोरिटी ऑफ गेमिंग ऑडियंस सिर्फ G T A, PUBG and Free Fire जैसी गेम्स देखना पसंद करती है। तो जब भी कोई नया यूट्यूबर एक गेमिंग चैनल क्रिएट करता है तो वो कुछ पर्टिकुलर एंड पॉपुलर गेम्स ही खेलता है, जस्ट because एक तो ऑलरेडी उनके सब्सक्राइबर्स कम है एंड ऊपर से अगर वो उन गेम्स को नहीं खेलेंगे जो कि इंडियन ऑडियंस देखना पसंद करती है तो वो आजकल की टॉक्सिक ऑडियंस के सामने अपने आप को रिप्रेजेंट कैसे करेगा एंड इतनी हाई अमाउंट ऑफ कंपटीशन के बीच अपनी जगह कैसे बनाएगा, because audience in particular games के अलावा और कुछ देखना ही नहीं चाहती। अपार्ट फ्रॉम this, ये Fake Gamer टर्म सिर्फ यूट्यूबर्स तक ही सीमित नहीं है। मैंने मेरे फ्रेंड सर्कल में इतने बंदे देखे होंगे जो सिर्फ एक पर्टिकुलर गेम पर ही अटके हुए हैं एंड वो है पबजी। कुछ भी हो रहा हो उनके मुंह से सिर्फ एक ही चीज निकलती है जो कि है आजा भाई पबजी खेलते हैं। बोर हो रहा है आजा भाई पबजी खेलते हैं। करियर की टेंशन हो रही है आजा भाई पबजी खेलते हैं। भूख लग रही है आजा भाई पबजी खेलते हैं। दस्त लग रही है आजा भाई पबजी खेलते हैं। और भाई ये सच है, तुमने भी अपने आसपास ऐसे लोग जरूर देखे होंगे। और फिर अपनी इंस्टा बायो में जाकर लिखेंगे गेमिंग लवर। अब कई लोगों के दिमाग में डाउट रहता है कि भाई ये real and fake gamer actual में होता क्या है, एंड जिसके चलते लोग अपने दिमाग में फेक गेमर्स को लेकर गलत डेफिनेशन बना लेते हैं। लाइक अगर तुम मोबाइल गेम्स खेलते हो then तुम एक Fake Gamer हो, और अगर पीसी एंड कंसोल गेम खेलते हो then तुम एक Real Gamer हो, जो कि बिल्कुल सच नहीं है। अगर तुम मोबाइल गेम्स भी खेल रहे हो, PUBG, Free Fire, whatever, different games खेलने का ट्राई करो ना। आजकल मोबाइल में भी काफी अच्छी गेम्स आ गई है, तुम उन्हें ट्राई कर सकते हो। अगर मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूं तो ट्वेंटी ट्वेंटी या फिर उससे पहले मैं beast boy shub को बहुत देखता था। मानो मेरा पूरा चाइल्डहुड beast boy shub के गेम प्लेस के साथ ही बीता। जहां तक मैंने देखा है इंडिया की गेमिंग ऑडियंस गेमिंग को लेकर डाइवर्स नहीं है एंड ज्यादातर audience PUBG and Free Fire के अलावा और कुछ देखना ही नहीं चाहती। इसलिए जब भी कोई यूट्यूबर अपने वीडियोस में वैरायटी लाने की कोशिश करता है उनको उतना सपोर्ट ही नहीं मिलता। बहुत कम लोग ही है जो अपने चैनल के साथ एक्सपेरिमेंट्स कर पाते हैं, जस्ट because उनके मन में एक इररिलेवेंट हो जाने का डर रहता है। That's why अपने ग्रोथ के ग्राफ को मेंटेन रखने के लिए वो उन्हीं गेम्स को खेलते हैं जिनसे इन्हें व्यूज मिले एंड इसकी वजह से इंडियन gaming community जो है वो ग्रो नहीं कर पा रही। एंड इस टॉपिक पर मैं ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, देखने के लिए स्क्रीन पर एक वीडियो शो हो रहा होगा, मैं तुमसे वहीं पर मिलूंगा। Thanks for watching.